नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक और नई अपडेट में। दोस्तों आज की जो नोटिफिकेशन लेके आए हैं यूपीपीएससी की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार ने एक नई भर्ती निकाली है यहाँ पर, जिसमें आपको सभी का इंतजार था यहाँ पर, ठीक है ना। इसमें सभी ब्रांच एलिजिबल है मोस्टली, कि कोई भी ब्रांच इन्होंने यहाँ पर नहीं छोड़ी है और ओवर इंडिया से कोई भी इसमें अप्लाई कर सकता है, ठीक है ना। यहाँ पर परमानेंट जॉब होने वाली है, सैलरी लमसम होने वाली है और यहाँ पर आप वैकेंसी देख सकते हैं, एक हज़ार तीन सौ सत्तर वैकेंसीज आप सभी के लिए यहाँ पर निकाली है। पीएससी में एक हज़ार तीन सौ सत्तर वैकेंसीज निकलना बहुत बड़ी बात होती है दोस्तों, इसमें आपको ज़रूर से ध्यान देना चाहिए। आप यदि एलिजिबल रहते हैं तो आपको अप्लाई करना चाहिए। तो किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन इन्होंने रखी है, कौन कौन सी ब्रांच के लिए कौन कौन सी स्ट्रीम इसमें अवेलेबल है, मैं डिटेल से बात करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो आप बने रहिए वीडियो के एंड तक ताकि आपको हर एक चीज़ समझ में जाए। दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो आप उन्हें भी जाकर देखिए। यदि आप एलिजिबल रहते हैं तो उसमें भी आप अप्लाई कीजिए, क्योंकि आप अभी इतनी वैकेंसी आ रही है दोस्तों, आपको हर जगह अप्लाई करना चाहिए यदि आप एलिजिबल रहते हैं तो, ठीक है ना। पता नहीं कहाँ आपका सिलेक्शन हो जाए, लेकिन यदि सिलेक्शन हो जाता है तो आपको लमसम सैलरी मिलने वाली है, एक्सपीरियंस मिलने वाला है और आपको यहाँ पर बेनिफिट ही मिलेगा। इसलिए आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। और आप चाहते हैं कि आप हमसे पर्सनली इंटरेक्ट हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। सभी की लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से जाकर जरूर चेकआउट करें। तो चलिए बढ़ते हैं डिटेल नोटिफिकेशन की तरफ। तो ये है इनकी Official Website पर पब्लिक सर्विस कमीशन प्रयागराज की तरफ से नई वैकेंसी आई है, उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से। काफ़ी बढ़िया रिक्रूटमेंट है। मैं एक एक पॉइंट के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ, आपको किसी प्रकार की कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि सर लिंक्स कैसे मिलेगी, हम किस तरीके से अप्लाई करेंगे। मैं डिटेल से बात करूँगा, आप सिर्फ वीडियो को पूरा देखिए, तीन से चार मिनट का वीडियो होता है, आपको सभी चीज़ें यहाँ पर समझ में आ जाएगी। तो चलिए देखते हैं आगे। दोस्तों ये है इनका Official Notification. आप देख सकते हैं यहाँ पर कि पंद्रह सितंबर का लेटेस्ट नोटिफिकेशन है, जिसमें UP technical education teaching service examination twenty twenty one का यहाँ पर Official Notification है। ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है पंद्रह तारीख से, लास्ट डेट होने वाली है पंद्रह अक्टूबर। पूरा पूरा एक महीना है आपके पास, आप जरूर से इसमें अप्लाई कीजिए, ठीक है ना। अब हम एक एक चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं क्योंकि नोटिफिकेशन काफ़ी बड़ा है दोस्तों, ठीक है ना। तो आपको हर एक चीज़ यहाँ पर समझना जरूरी है। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। देखिए यदि आप अनरिजर्व कैटेगरी के साथ साथ ओबीसी कैटेगरी के हैं तो आपको दो सौ पच्चीस रुपये लगेंगे, एस सी एस टी के लिए एक सौ पाँच, हैंडीकैप्ड के लिए यहाँ पर ट्वेंटी फाइव और एक्स सर्विस मैन के लिए यहाँ पर एक सौ पाँच रुपये का क्राइटेरिया इन्होंने रखा हुआ है, ठीक है। मैं जो मेन मेन चीज़ है वही मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी आप डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन करके पीडीएफ को डाउनलोड करके आप आसानी से पढ़ सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर ये इन्होंने इतनी सारी ब्रांच यहाँ पर निकाली हुई है। अब मैं कुछ जो मेन ब्रांचेस में उसके बारे में बता देता हूँ, जिसमें प्रिंसिपल के लिए वैकेंसी है, mechanical, civil, electrical, electronics, chemical, computer, textile के लिए यहाँ पर है, आर्किटेक्चर के लिए है, ऑटो इंजीनियरिंग के लिए भी है यहाँ पर, ठीक है ना, टेक्सटाइल इंजीनियरिंग के लिए, फार्मेसी, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए भी है। यदि आपने इंटीरियर डिजाइनिंग किया हुआ है तो भी आप इस पोस्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया भर्ती है, आप यहाँ पर देख सकते हैं।
कि तेरह सौ सत्तर से ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पर निकली हुई है, ठीक है ना, जिसमें पाँच सौ तेईस अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है और यहाँ पर आप अलग अलग कैटेगरी के लिए वैकेंसीज देख सकते हैं, ठीक है ना। एप्लीकेशन को किस तरीके से कंप्लीट करना है इसके लिए तीन स्टेजेस यहाँ पर प्रोवाइड की गई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं और डायरेक्ट जाके आप वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर यदि आपने बी ई बी टेक किया हुआ है किसी भी ब्रांच से, मतलब अपने रिलेवेंट ब्रांच में, तो आप इन सभी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सत्तावन हज़ार से ज़्यादा सैलरी आपकी यहाँ पर होने वाली है। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको एक एक चीज़ नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो हमने आपको मेन चीज़ बता दी कि यदि आपने बी ई बी टेक किया हुआ है, सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, जो भी आपकी ब्रांच है उसमें, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको सैलरी अच्छी मिलने वाली है, सत्तावन हज़ार से ज़्यादा सैलरी मिलने वाली है आपको, ठीक है। परमानेंट जॉब है, किसी प्रकार का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। कुछ कुछ ब्रांचों में यहाँ पर आपको मास्टर डिग्री भी मांगी गई है बी या बी टेक के साथ, तो आपको यहाँ पर बेनिफिट मिलने वाला है, आपको डायरेक्ट यहाँ पर अप्लाई करना है, ठीक है ना। एज लिमिट की यदि हम बात कर लेते हैं तो मिनिमम एज यहाँ पर आपकी रखी गई है इक्कीस साल रखी गई है और मैक्सिमम एज यहाँ पर चालीस साल रखी गई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये क्लियर इन्होंने लिखा हुआ है, ठीक है। कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड किए गए हैं ताकि आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना आए फॉर्म को फिल आउट करते समय, ठीक है ना। क्या साइज होना चाहिए आपके फ़ोटोज़ के, सिग्नेचर के, ये सब चीज़ इन्होंने यहाँ पर बताई हुई है। कुछ यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र दिया हुआ है, ये आपको फिल करना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू your category, ठीक है ना। तो सारी चीज़ें यहाँ पर इन्होंने प्रोवाइड की हुई है। यदि आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पर सभी दोस्तों को रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। I think दोस्तों आपको आज की पूरी वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी पता लग सके कि नई वैकेंसी आ चुकी है पीएससी की तरफ से, ठीक है। तो अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching.